धर्म श्रद्धालु भाइयों बहनों, सादर जय जिनेन्द्र।
आप देख रहे हैं YouTube channel Aagam ki Chhaon Mein. मैं दिलीप कुमार वया अमित लेकर आया हूं आपके लिए जैन धर्म एवं दर्शन से संबंधित यह नया वीडियो। आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो निवेदन है, कृपया नीचे दिए गए लाल बटन को दबा दें एवं साथ ही पास में रहे हुए घंटी के बटन को भी क्लिक कर दें ताकि भविष्य में आने वाले हमारे सभी नए वीडियो की जानकारी आप तक तुरंत पहुंच सके। तो लीजिए प्रारंभ करते हैं यह वीडियो।
एक बूंद पानी में कितने जीव? असंख्यात। घड़े भर पानी में कितने जीव? असंख्यात। समुद्र के पानी में कितने जीव? असंख्यात। ये क्या मजाक है? क्योंकि जब एक बूंद पानी में ही असंख्यात जीव हैं तो घड़े भर पानी में तो असंख्यात से भी ज्यादा जीव होने ही चाहिए, और समुद्र भर पानी में तो जीव और भी अधिक होने चाहिए। कहाँ एक बूंद और कहाँ एक समुद्र। कईयों के मन में इस प्रकार की शंका उत्पन्न होती है। पहले यहाँ एक बात जरूर मन में बिठा लेनी है कि न यह कोई मजाक है, ना कोई कपोल कल्पना। वीतराग भगवान द्वारा कही गई यह बात एकदम सत्य है। एक बूंद पानी में भी असंख्यात जीव हैं और एक घड़े भर पानी में भी असंख्यात जीव हैं, लेकिन इन दोनों असंख्यातों में असंख्यात गुणा फर्क है। यानी एक बूंद में जितने जीव हैं उनकी अपेक्षा घड़े भर पानी में असंख्यात गुणा जीव अधिक हैं और समुद्र के पानी में इससे भी असंख्यात गुणा अधिक जीव हैं, क्योंकि असंख्यात के असंख्यात विकल्प हैं। चलिए इस बात को हम इस तरह समझते हैं। प्रश्न है, इकाई की संख्या कितने प्रकार की होती है? इकाई यानी एक अंक वाली संख्या कितने प्रकार की होती है? उत्तर होगा नौ प्रकार की, एक से लगा करके नौ तक। दहाई यानी दो अंकों की संख्या कितने प्रकार की है? उत्तर होगा नब्बे प्रकार की, दस से लगाकर निन्यानवे तक। सैकड़ा यानी तीन अंकों की संख्या कितने प्रकार की? नौ सौ प्रकार की, सौ से लगाकर नौ सौ निन्यानवे तक। इसी प्रकार आगे चार अंकों की संख्या के कितने प्रकार? उत्तर होगा नौ हजार प्रकार, एक हजार से नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक। छह अंकों की संख्या कितने प्रकार की? नौ लाख प्रकार की। आठ अंकों की संख्या कितने प्रकार की? उत्तर होगा नौ करोड़ प्रकार की। यहाँ हम दो नए शब्दों का प्रयोग करने वाले हैं, जघन्य और उत्कृष्ट। जघन्य यानी कम से कम, मिनिमम, और उत्कृष्ट मतलब अधिक से अधिक या मैक्सिमम। तो आठ अंकों की संख्याएँ नौ करोड़ प्रकार की होती है, जिनमें करोड़ की जघन्य संख्या एक करोड़ है और करोड़ की उत्कृष्ट संख्या नौ करोड़ निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि आठ अंकों वाली जघन्य और उत्कृष्ट दोनों संख्याएँ करोड़ ही कहलाती हैं, लेकिन दोनों में करीब नौ करोड़ का अंतर है। इसी प्रकार आगे विचार करें तो अरब की संख्याएँ नौ अरब प्रकार की होती है और खरब की संख्याएँ नौ खरब प्रकार की होती हैं। और आगे इसी तरीके से संख्यात की संख्याएँ संख्यात प्रकार की और असंख्यात की संख्याएँ असंख्यात तरह की होती है, यानी असंख्यात के असंख्यात विकल्प हैं और उनमें भी जघन्य असंख्यात और उत्कृष्ट असंख्यात के बीच असंख्यात गुणा अंतर होता है। इसलिए घड़े भर पानी में जो असंख्यात जीव हैं, वे पानी की एक बूंद में रहे हुए असंख्यात जीवों से असंख्यात गुणा अधिक हैं। और इसी प्रकार समुद्र के पानी में जो असंख्यात जीव हैं, वे घड़े भर पानी के असंख्यात जीवों से असंख्यात गुणा और अधिक होते हैं। सर्वज्ञ सर्वदर्शी वीतराग भगवंतों के वचन पूर्णतया सत्य और असंदिग्ध हैं। जो उनमें शंका करते हैं वे संकाय नासे सम्मतम आचारांग सूत्र के इस कथन के अनुसार अपने सम्यक्त्व को नष्ट कर डालते हैं। अतः शास्त्र की कोई बात अगर समझ में नहीं आती हो तो उसमें अपनी बुद्धि की कमी माननी चाहिए और वीतराग वाणी को पूर्णतया सत्य, प्रामाणिक और असंदिग्ध समझनी चाहिए। आशा है यह वीडियो आपकी ज्ञान वृद्धि में सहायक बना होगा। आप इसे लाइक व शेयर भी कर सकते हैं। Aagam ki Chhaon Mein यूट्यूब चैनल के अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय जिनेंद्र।